हेलो दोस्तों तो दोस्तों जैसा कि नया साल शुरू हो चुका है तो आज वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ और ये नया साल आपके लाइफ में ढेर सारी खुशियाँ और आपके लाइफ में सफलता और साथ ही आपकी जो भी मनोकामना है वो सारी पूरी हो। और इसी शुभकामना के साथ वीडियो में आगे बढ़ती हूँ। तो दोस्तों, अगर आपने जैसे कि सीजनल फूल लगाए हैं और या फिर आप परमानेंट भी पौधे लगाए हुए हैं तो अगर उसमें फूल नहीं आ रहे हैं तो इसके लिए आप पूरी वीडियो देखिए, ये वीडियो आपके लिए है। आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया चीज़ बताने वाली हूँ जो कि आपके पौधे को एकदम फूलों से भर देगा और आपके पौधे में फूल ही फूल नज़र आएँगे। तो आइए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बालकनी एंजल गार्डन में। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पौधे में अभी फूल काफ़ी भर के आ रहे थे, पर इसमें थोड़े से अभी फूल कम हो गए हैं। तो मैं सोच रही हूँ कि इसमें अब मैं फर्टिलाइज़र बना के दे दूँ, क्योंकि पंद्रह दिन से ऊपर हो गए हैं, मैंने इसमें फर्टिलाइज़र दिया था और आप सभी के साथ शेयर भी की थी। तो अब जैसे कि मेरे इधर थोड़ी सी धूप निकलनी शुरू हो गई थी और फूल भी आने शुरू हो गए हैं तो अब इसे थोड़े से ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है। तो इस टाइम पे हमें अभी जैसे जनवरी के महीने में हम इसे कौन सा फर्टिलाइज़र दें कि हमारे पौधे में फूल काफ़ी अच्छी मात्रा में आए। जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे गुलदाउदी के पौधे में एकदम मैं छोटा सा प्लांट लगाई थी और देखिए फूल भर गए हैं। पिटूनिया में भी फूल आने शुरू हो गए हैं, पर अभी मैं इसकी थोड़ी पिंचिंग कर रही हूँ ताकि ये घने हो जाएं। और बाकी पौधे भी आप देख रहे हैं, गजनिया में भी काफ़ी फूल कलियां बन रही हैं। और जैसा कि मैंने जो परमानेंट पौधे भी लगाए हैं वो भी मैं आपको दिखाती हूँ कि सभी में मैंने नेक्स्ट टाइम जो फर्टिलाइज़र दिया था तो सब में एकदम कलियां बन रही हैं। यहाँ तक कि मैंने वो सब्जियों वाले पौधे में भी डाले थे, उसकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी हो रही है। पर अगर मैं सभी कुछ दिखाऊं तो वीडियो काफ़ी लंबी होने लगती है।
तो यहाँ देखिए एक्जोरा में भी मेरे कलियाँ बिल्कुल भी नहीं थी, अब कलियाँ बन रही हैं। और जो परमानेंट गुड़हल होते हैं, जो गर्मियों में ही सिर्फ़ फूल देते हैं, आप देखिए उसमें भी कलियाँ बनी हुई हैं। ये सारे पौधे मैंने साइड करके रख दिए थे, पर इसमें भी बहुत अच्छे फूल आ रहे हैं और अच्छे साइज़ में आ रहे हैं। ये नहीं कि छोटे छोटे फूल खिल रहे हैं, अच्छी साइज़ की बड़े बड़े फूल खिल रहे हैं। और जो हाइब्रिड वाले होते हैं वो तो ठंड में खिलते ही हैं, उसमें भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो ये सब जो है, मैं जो फर्टिलाइज़र देती हूँ, ये उसका रिज़ल्ट है। आप देखिए कितने सुंदर सुंदर फूल खिल रहे हैं। मैं तो रोज़ वीडियो नहीं बना पाती हूँ क्योंकि ये मेरे छत पे रखे हुए हैं, तो डेली लगभग इसमें फूल खिलते हैं। मैं जाके वीडियो बना नहीं पाती हूँ, तो जब मैं जाती हूँ तो कुछ फूल रहते हैं तो मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ देखिए काफ़ी अच्छी मात्रा में फूल हो रहे हैं। यहाँ पे मैंने सब प्लांट्स लगाए हुए हैं जिसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो रही है और मैं यही अलग-अलग फर्टिलाइज़र बना के सभी में डालती हूँ। तो आइए आज मैं कौन सा फर्टिलाइज़र बना रही हूँ आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। तो दोस्तों मैं जो भी फर्टिलाइज़र आप सबके साथ शेयर करती हूँ वो काफ़ी इफ़ेक्टिव होते हैं और मैं उसे अपने प्लांट्स पे यूज करती हूँ, तब आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने ले लिया है, सबसे पहले मैंने ली है यहाँ पे सरसों की खली। अभी ठंड में आप सरसों खली जितना हो सके आप अपने पौधे में यूज कीजिए, बस थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा कि उसे आप अपने पौधे पे ना डालें। यहाँ मैंने ली है नीम की खली है और ये मेरे समझ में नहीं आ रहा ये नीम खली थे या ब्लैक वाले सरसों की खली थे, फिर भी मैं इसे यूज कर रही हूँ जो भी हो। और यहाँ पे ये मैंने तीसरी चीज़ ली है जो कि है गुड़। तो गुड़ को मैंने पानी में भिगो के रख दिया था और ये काफ़ी पुरानी गुड़ है, तो इसे मैं थोड़ा इसमें डालूँगी। तो आप ये सारी चीज़ें अपने पौधे के अंदाज से ले सकते हैं और ये गुड़ आपके पौधे के लिए बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र है, जो कि आपके पौधे में उसकी मिट्टी की उर्वरक क्षमता को बढ़ाता है, अच्छे वाले बैक्टीरिया की उत्पत्ति होती है उससे। तो मैं यहाँ पे ये सारे चीज़ मिक्स करके इसे मैं दो से तीन दिन के लिए रख दूँगी। तो दो से तीन दिन के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसा हो जाता है। तो बस ये यहाँ पे मुझे इतना ही चीज़ नहीं, मैं आगे दिखाती हूँ कि इसमें मैं क्या और मिक्स करूँगी।
तो यहाँ पे मैंने ढक के रख दिए हैं। दो दिन बाद का रिज़ल्ट मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए तीसरे दिन ये कुछ इस टाइप के हो गए हैं। तो इसे अब मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि ये काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाए। और वो ब्लैक वाली नीम खली ही थी तो काफ़ी अच्छा हुआ कि इसमें नीम खली भी मिक्स हो गई। तो यहाँ पे ये तो बहुत ज़्यादा हो गया है क्योंकि मुझे छत पे भी प्लांट्स में डालने हैं तो इसीलिए मैंने थोड़े ज़्यादा मात्रा में बनाया है। तो यहाँ अच्छे से मिक्स करके उसके बाद इसमें मैं मिक्स करूँगी। अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसमें मैं बहुत ही बढ़िया चीज़ जो कि ये है सेविड, बस ये मैं इतना ही मिक्स करूँगी। ये बस एक ढक्कन आपके प्लांट के लिए एक लीटर पानी में आप घोलिए और ये आपके सभी प्लांट के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ है। तो अगर ये आपके घर में है तो आप इसे ज़रूर मिक्स कीजिए इसमें और उसके बाद इसे आप इसमें डाल के और फिर आप अपने सभी प्लांट में डाल सकते हैं। अगर नहीं भी है तो नीम खली, सरसों खली और वर्मी कंपोस्ट, ये तीनों का मिक्सचर बना के आप अपने पौधे में डालिए। ये काफ़ी अच्छे, तो ये मैं इसे थोड़ा और पावरफुल बनाना चाह रही हूँ तो इसीलिए मैंने इसे इसमें मिक्स किया। ऐसे इस टाइम पे आप सरसों खली का फर्टिलाइज़र बना के दीजिए, आपके पौधे के लिए बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र है। बस इतना ध्यान रखिएगा कि उसे आप पत्तों पे या पौधे पे इसे ना डालें। ठंड के टाइम पे ये सीवीड बिल्कुल एकदम से जम जाते हैं। मैं ऐसे तो ये बहुत कम ही यूज करती हूँ, ऐसे मैं घर में ही बना के फर्टिलाइज़र ज़्यादा यूज करती हूँ। तो यहाँ पे आप अगर घर के बने हुए फर्टिलाइज़र भी हैं तो आप उसे जैसे किचन वेस्ट से अगर आप बनाते हैं तो आप उसे भी आप मिक्स कर सकते हैं। तो इस तरह से ये देखिए कितना स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइज़र बन के तैयार हुआ है। और अब ये इसमें कुछ भी ऐसा चीज़ नहीं है जिसकी की कमी है। पोटासियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस सब कुछ इसमें मिक्स है। और इसके बाद इसे आप जितने पानी की, जितने पौधे हैं आपके उस हिसाब से इसको घोलिए और ये इस टाइप से ट्रांसपेरेंट दिखना चाहिए और तभी आप अपने पौधे में इसका यूज करें। इसे बिल्कुल भी एकदम गाढ़ा ना बना के दें अपने पौधे में, वरना आपके पौधे में फंगस लग सकती है। आप चाहें तो इसे छान के भी यूज कर सकते हैं, पर मैं इसे छोटे छोटे टुकड़े हैं जो कि मुझे लग रहा है वो नीम खली है तो मैं इसे ऐसे ही डाल रही हूँ। और दोस्तों इसको डालने के बाद मेरे गमले में इतने ज़्यादा फूल भर गए थे कि मैं क्या बताऊँ। तो इस तरह से आप इसे पंद्रह दिन पे अपने गमले में यूज कर सकते हैं।
और उसके बाद अगर आपको जितनी ज़रूरत हो आप उतना यूज़ कीजिए और उसके बाद बाकी आप ढक के रख दीजिए और इसका रिज़ल्ट आप देखिएगा कि आपको इतना अच्छा मिलेगा कि आप एकदम चौंक जाएँगे कि ये सारी चीज़ों से इतना अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। तो अब यहाँ पे मैं बाकी ढक के रख दे रही हूँ क्योंकि मुझे छत पे जो प्लांट है उसमें डालने हैं तो मैं जब छत पे जाऊँगी तो उसमें सभी को डालूँगी अच्छे से मिक्स करके। तो दोस्तों इस तरह से बनाइए और अपने पौधे में ये फर्टिलाइज़र डालिए। इसमें वो सारी चीज़ें हैं जो आपके पौधे की अच्छी ग्रोथ और फ्लावरिंग के लिए बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों ये फर्टिलाइज़र यूज करने के बाद आपको कैसा रिज़ल्ट मिला हमें ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों फिर मिलूंगी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी Gardening.